अज बाइकर क्या निया आपके लिए मोस्ट अवेटेड वीडियो लेकर आया था SMK गल्विंग हेलमेट के बारे में तो चलो बिना टाइम वेस्ट की यह स्टार्ट करते हैं यह SMK का न्यू हेलमेट है न्यू लॉंच है यह यह फ्लिप वाला हेलमेट है इसमें बहुत सारे ग्राफिक्स आते हैं अब भी हम लोग ने खाली दो ग्राफिक्स मंगवाए है आपको दिखाने के लिए यह SMK का फ्लिप वाला नया हेलमेट लॉंच हुआ है जो आगे से खुल जाता है इतना ज्यादा हेवी फील भी नहीं हो रहा है हाला कि इसका वेट है 1750 ग्राम बट इतना वेट फील नहीं हो रहा है अब कोई भी फ्लिप वाला हेलमेट देखो के तो थोड़ा हेवी में ही आता है क्योंकि इसमें मेकनिजम ज्यादे होते है थोड़ा वेट बढ़ जाता है इसका तो चलिए यह हेलमेट के बारे में आपको स्टार्ट करते हैं बताने के जो न्यू हेलमेट लाँच हुआ है जो 5950 रूबीस अल्मोस 6000 रूबीस का है इसमें आपको डियोल वाइजर आएगा इसमें आपको पिन लॉक सिस्टम आएगा पिन लॉक्स भी बहुत अच्छा दिया है जैसा आप देख सकते हो नया वाइजर सिस्टम दिया है इसका वाइजर कैसा निकालना है इसका में आपको नेक्स वीडियो में बता हूँगा यह वीडियो में आपको सिर्फ यहलमेट के बारे में बता रहा हूँ ग्योल वाइजर है वाइजर का बटन बाहर दिया है कि कलर में बहुत प्यारा दिया है इसको जो एक्सेसरी जो एक्स्ट्रा फिटिंग किया हुआ है वो भी बहुत अच्छा लग रहा है वेलेश्ट सिस्टम उपर निभी एर वेंटिलेशन सिस्टम फ्रन्ड का नोजगाड दिया है नीचे का इसमें ये बटन दिया है ये बटन खोल कि आप ये खोल सकते हो ये खोलने के बाद में अगर ये आपको नीचे नहीं लाना है तो आप ये लॉक कर दो इसमें ये आपका नीचे नहीं जाएगा यहाँ पर हेलमेट लॉक दिया है इसका flip up का lock है ये इसको आप खोल दो ये नीचे होगा उपर करके इसको lock कर दो तो lock हो जाएगा अंदर का इसका जो pushants है ये completely new type का दिया हुआ है आप जैसा देख सकते हो पूरा feeling ही अलग है एकदम बहुत soft material दिया है and इसमें Bluetooth speaker pockets भी दिया है इसमें quick release strap दिया है dual visor का यहाँ पर button दिया है इसमें metal lock system दिया है ये flip up का and इसमें जो chin curtain है ये आप अंदर से निकाल भी सकते हो आपको setting जैसे अची आप कर सकते हो किस-किस का face बड़ा होता है तो उनको ये निकालना पड़ सकता है double chin setting है इसमें कि double chin setting में दिया हुआ है एंड ये वाला जो helmet है ये आएसा मार्क है NEC approved है जो आएसा मार्क आजकल compulsory है टूविलर helmet European certification अब इंडिया में बिर्दास फैंक इसको भूम सकते हो आपको कोई ये रोप्टोप नहीं है क्वालिटी भी बहुत अच्छा है तो जैसे मैंने आपको बता है ये SMK का निव लॉंच हेल्मेट है गल्विंग हेल्मेट है ये गल्विंग मॉडल में ये क्रेस्टोग्राफिक्स है 5950 का MRP है इसमें अब को फ्लिपब मिलेगा डियोल वाइजर मिलेगा लुटूथ स्पिकर पॉकेट्स मिलेंगे अब को एंटी फोग लेंग मिलेगा पिन लॉक 30 नंबर का अंदर अल्रेडी दिया है ये फिट हो किया आता है एर वेंटिलिश सिस्टम्स बहुत अच्छे दिये है उपर भी है नीचे भी है एंड बहुत सॉप कुछ निक्स है डबल चिंग करतन दिया है इसका वाइजर कैसा ओपन करते हैं यह मैं आपको नेक्स वीडियो में बता दूंगा अगर आपको यह हलमेट वर्चस करना है तो आप हलमेट वर झाल लए ओमेट इसका हैं आपको यह हम लाइजर की का ड़ में पीangenत्र आपको कहते हैं पुईबस का भी है पुन उपको刃 म checking, पेवड़ पर शहरते हैं उपको इसकूपर को मैं वर्बड़िबस आपको झाल झाल झाल